दुबई का बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे ऊंची इमारत है, जिसकी ऊंचाई 828 मीटर है और इससे आप शहर की पूरी दृश्यमयी सुंदरता देख सकते हैं। मानव मस्तिष्क का वजन लगभग 1.4 किलोग्राम होता है। मानव दिल औसतन मिनट में 70 से 80 बार धड़कता है। भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच है। भारत का सबसे छोटा राजमार्ग सिर्फ पांच किलोमीटर लंबा है। ये हाईवे महाराष्ट्र और कर्नाटक में है। सूर्यमंडल में अंतरिक्ष में धूप किरणों की गति लगभग एक लाख छियासी हजार दो सौ बयासी मीटर प्रति सेकंड है, जिसे प्रकाश की गति भी कहा जाता है।
कनाडा में दुनिया का सबसे लंबा समुद्र तट है। यहाँ बेहद खूबसूरत पहाड़ और झरने हैं। ये देश अपनी साफ सफाई और सुंदरता के लिए विश्व भर में मशहूर है।
माउंट एवरेस्ट, जो नेपाल और चीन की सीमा पर स्थित है, विश्व की सबसे ऊंची पर्वत शिखर है। इसकी ऊंचाई समुद्र तल से 8,848 मीटर है। यह हिमालय पर्वत श्रृंखला में स्थित है। एक व्यक्ति अपने पूरे जीवन काल में करीब एक तिहाई हिस्सा यानी करीब 25 साल सोने में बिताता है। बिल्लियां अपने जीवन का 70 प्रतिशत भाग सोने में बिताती हैं। घोड़ा खड़ा होकर सोता है। जागने के पांच मिनट बाद की हम 50 परसेंट सपना भूल जाते हैं। पेंगुइन एक ऐसा पक्षी है जो समुंदर का खारा पानी पी सकता है, क्योंकि उनकी सुपरऑर्बिटल ग्रंथि उनके रक्त से बिनजरूरी नमक अलग कर लेती है। दुबई का बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे ऊंची इमारत है, जिसकी ऊंचाई 828 मीटर है और इससे आप शहर की पूरी दृश्यमयी सुंदरता देख सकते हैं। मानव मस्तिष्क का वजन लगभग 1.4 किलोग्राम होता है। मानव दिल औसतन मिनट में 70 से 80 बार धड़कता है। भारत का सबसे छोटा राजमार्ग सिर्फ पांच किलोमीटर लंबा है। ये हाईवे महाराष्ट्र और कर्नाटक में है।
देश के इस हिस्से को सबसे पहले छूती है सूर्य किरण, कहलाता है उगते सूरज का राज्य। भारत का अरुणाचल प्रदेश वह राज्य है जहां सबसे पहले सूर्य की रोशनी पहुंचती है।
सूर्यमंडल में अंतरिक्ष में धूप किरणों की गति लगभग एक लाख छियासी हजार दो सौ बयासी मीटर प्रति सेकंड है, जिसे प्रकाश की गति भी कहा जाता है। फैक्ट नंबर वन, पृथ्वी सूरज से तीसरा ग्रह है। फैक्ट नंबर टू, पृथ्वी का व्यास लगभग बारह हजार सात सौ बयालीस किलोमीटर है। फैक्ट नंबर थ्री, पृथ्वी में समुद्र, वायुमंडल और वन्यजीवों से भरा वातावरण है। चांद की सतह का सबसे बड़े गड्ढे का व्यास 2500 किलोमीटर है तथा 8 किलोमीटर गहरा है। चांद पर उल्का पिंडों के गिरने की वजह से गड्ढों का निर्माण हुआ है। पृथ्वी पर भी रोजाना हजारों लाखों उल्का पिंड गिरते रहते हैं, परंतु पृथ्वी पर वायुमंडल की मौजूदगी के कारण सामान्य तौर पर कोई हानि नहीं होती है।
जैसे हमारी पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगा रही है, उसी तरह हमारा सूर्य भी सौर मंडल के सारे ग्रहों को लेकर हमारी आकाशगंगा का चक्कर लगा रहा है। सूर्य को आकाशगंगा का एक चक्र लगाने में बाईस व बस पांच करोड़ साल जितना समय लगता है। अभी आकाशगंगा के जिस स्थान पर हमारा सूर्य है,
चाँद की सतह का सबसे बड़े गड्ढे का व्यास 2500 किलोमीटर है तथा 8 किलोमीटर गहरा है। चाँद पर उल्का पिंडों के गिरने की वजह से गड्ढों का निर्माण हुआ है। पृथ्वी पर भी रोजाना हजारों लाखों उल्का पिंड गिरते रहते हैं, परंतु पृथ्वी पर वायुमंडल की मौजूदगी के कारण सामान्य तौर पर कोई हानि नहीं होती है। इंसान के शरीर में चार तरह का ब्लड होता है, ए, बी, ए बी और ओ, जबकि बिल्लियों में ब्लड ग्यारह तरह का होता है। कुत्तों में तेरह और गायों में लगभग 800 तरह का रक्त पाया जाता है। सहारा दुनिया का सबसे बड़ा उप उष्णकटिबंधीय गैर ध्रुवीय रेगिस्तान है जो लगभग 3.5 मिलियन वर्ग मील है। पर्थ ऑस्ट्रेलिया का एक ऐसा शहर है जहाँ सबसे तेज हवा चलती है। फैल्कन नाम की एक पक्षी है जो कि 320 किलोमीटर प्रति घंटे के स्पीड से उड़ती है।
वैज्ञानिकों ने एक ब्लैक होल में अनोखी खूबी को खोजा है। यह ब्लैक होल पृथ्वी से पच्चीस हजार प्रकाश वर्ष से ज्यादा दूर है और आकार में हमारे सूर्य से 40 लाख गुना ज्यादा बड़ा है। इस ब्लैक के बारे में जानकारी में पाया गया है कि यह हर 76 मिनट में घड़ी की सुइयों की तरह स्पंदन करता है। इस ब्लैक होल का नाम है सैगिटेरियस ए। वैज्ञानिकों का कहना है कि ब्लैक होल की गामा किरण में उतार चढ़ाव हो रहा है। अनुमान है कि ब्लैक होल चारों ओर ऐसा कुछ कक्षीय गति है जिसकी वजह से यह स्पंदन हो रहा है। फिलहाल ब्लैक होल से किसी रेडिएशन का पता नहीं चला है। जो छायाएँ इसके आसपास दिख रही हैं वह इतनी गहरी काली हैं कि टेलीस्कोप से दिखाई ही नहीं देती। खगोलविदों ने ब्लैक होल के एरिया में एक पैटर्न का भी पता लगाया है, हालाँकि इसके बारे में उन्हें ज्यादा जानकारी नहीं है। वैज्ञानिकों का कहना है कि यह ब्लैक होल हर छत्तीस टू मिनट में गामा रेडिएशन की एक किरण छोड़ता है। वैज्ञानिकों ने इस ब्रह्मांड में प्रकाश की सबसे ऊर्जावान तरंग दैर्ध्य सीमा करार दिया गया था। ब्लैक होल ऐसी पहेली हैं जिनके बारे में सब कुछ जानने के लिए वैज्ञानिक वर्षों से जुटे हुए हैं। ब्लैक होल को आसान शब्दों में समझना हो तो यह हमारे ब्रह्मांड में ऐसी जगहें हैं जहाँ फिजिक्स का कोई नियम काम नहीं करता। वहाँ सिर्फ गुरुत्वाकर्षण है और घना अंधेरा।
ब्लैक होल्स का गुरुत्वाकर्षण इतना पावरफुल होता है कि उसके असर से रोशनी भी नहीं बचती। जो भी चीज ब्लैक होल के अंदर जाती है वह बाहर नहीं आ सकती। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि आप हमारी और भी रोमांचक यात्राओं में शामिल हो सकें।